हलो गाइज हाई नमस्ते तो आज हम मेडिशनल केमिश्ट यूब इस्ट्रोइड में बात करेंगे क्लासिविकिशन ओप इस्ट्रोइड हार्मोन तो हमारे इस्ट्रोइड हार्मोन को दो टाइप से क्लासिवाई किया गया है एक तो सेक्स हार्मोन और हम दुसरा बोलते हैं ए Adrenal Cortex Hormone या Adrenal Corticoidal Hormone या Cortico-Esterite तो हम देखते हैं एक इसका अच्छा सा Classification महाँ पर आपको और अच्छे समझ आएगा तो हमारे Esteroid Hormone को जैसा में आपको बताया था कि एक Sex Hormone और दूसरा Adrenal Cortex Hormone तो हमारे Sex Hormone तीन टाइप से होते हैं एक हमारा C19 Carbon Containing जो हमारा Sex Hormone होता है वो होता है Androgen हम इसको बोलते हैं Mel Sex Hormone वो इसके कुछ एक्जामपल हैं Testosterone Androosterone या Dehydro Testosterone और एक हमारा C18 Carbon Containing जो हमारा Sex Hormone होता है वो होता है Estrogen यह हमारा Female Sex Hormone होता है तो यह कुछ Estrogen के कुछ फॉम होते है Estrone Estradiol Estriol और यह भी हमारा C21 Carbon Containing जो Sex Hormone होता है इसका आदा होता है Gestrogen या हम इसको बोलते है Progestin या इसके एक्जामपल में आता है Progestron तो यह Corpus Luteum से Secret होता है इसका नाम दिया गया है Corpus Luteum Hormone Corpus Luteum से यह हमारा Progestron या Gestron Secret होता है तो इसका नाम दिया गया है Corpus Luteum Hormone इसके एक्जामपले या तो हम इसको Progestin बोल सकते हैं Progestin बोल सकते हैं इसका इसका एक्जामपल है Eldo Estron और जो दूसरा इसका function है वो एक Glucocorticoid एक्षन तो यह क्या करते हैं हमारी बोड़ी में Blood Glucose Level को मेंटन करते हैं इसका एक्जामपल है Hydrocortisone और इनका जो थर्ड फंक्शन है Anti-inflammatory action Sex hormone में हमारी जो तीन sex man hormone है हम एक-एक को लेके बात करते हैं और उनके सारी drugs और उनके example और उनके इस्ट्रेक्ट के बारे में बात करेंगे तो फश्ट है हमारा Estrogen यह एक female sex hormone है और यह 18 carbon containing हमारा Estroid है इसके कुछ therapy use के आरे में बात करते हैं तो जो हमारा Estrogen है यह क्या करता है Development of secondary sexual characteristics और growth of uterus during puberty and initial growth of endometrium during menstrual cycle Estrogen and related drugs में जो फस्ट क्लास है Estrogen इसमें फस्ट आता है Natural तो इसमें तीन रग है हमारी Estradiol Estron Estriol सिंथेटिक स्ट्रोइड में हमाई दो क्लास आती है एक होती स्ट्रोइडल और एक नोन स्ट्रोइडल तो इन दोनों में तीन तीन रग आती है तो इसमें फस्ट है इथिनाइल Estradiol मेस्ट्रानोल और टीबोलोन और जो इसमें आती है डाई इथाइल Estribastrol Hexastrol डाई इनेस्ट्रोल और Antistrogen में एक ड्रग आती है क्लॉमिफेन सिट्रेट और सिलेक्टिव Estrogen Down Regulator में फुल्वेस्ट्रेट और Estrogen Receptor मोडूलेटर में दो ड्रग आती है टेमोक्सिफेन और टोरे मिफेन और Aromatase Inimiter में तीन ड्रग आती है हमारी Letrazole Anastrol और Exeem S10 तो अब हम इन सब के structure के बारे में बात करते है तो अब हम इसके सारे structure के बारे में बात करते हैं तो जो फर्स्ट क्लास मैंने आपको जैसा की बताई थी हास में तीन ड्रग आती है तो पहले मैं आपको बता देता हूं कि मैंने जैसा आपको बताया था कि इसमें ची 18 करबन होता है तो पहले हम यह 18 करबन की रिंग मना लेंगे यह यहां तक होता है 18 यह यहां तक होता है हमारे 16 17 और जो हमारे 18 करबन लगता है वो 13 पोजिशन पर लगता है एस्ट्रोजन वाले ड्रग में ही टीवल बॉंड लगेंगे तीन डबल बॉंड लगेंगे बागी सब में फोर्त पोजिशन पर डबल रहेगा तो एस्ट्रोजन में उन से यहां पर डबल बॉंड ओ लग जाएगा बागी में और एस्ट्रडायोल तो डायोल है तो एक ओस यहां पर और एक ओस यहां पर और एस्ट्रायोल में दो ओस यहां पर और एक ओस यहां पर तो यह हमाई तीन ड्रग हो गई तो सिंथेटिक एस्ट्रोजन में हमाई दो क्लास होती है तो फस्टिक की जो फस्ट ड्रग है वो है इथिनाइल इस्ट्राडाइओल तो इस्ट्राडाइओल का अभी हमने स्ट्रेक्चर देखा कि यह होता है इसमें दो ओईज लगए होता है इस्ट्राडाइओल तो डाइओल एक ओईज यहां पर एक ओईज यहां पर तो इसका इथिनाइल तो इथ का मतलब होता है दो कारबन और आईल हम कब यूज़ करते है जो दो कारवन के भीज में तीन बॉंड लगे हुए हो तीन बॉंड के लिए हम यूज़ करते है आईल और वन बॉंड के लिए हम यूज़ करते है एन दो के लिए इन और तीन के लिए आईल तो इसका नाम हो जाएगा इथिन आईल तो हमाई ड्रक बन जाएगी इतहिनाईल, इस्ट्रादायओल और ऐसे ही जो सेकेंड ड्रक है हमारी मेस्ट्रैनल तो मेस्ट्रैनल में हमको क्या करना है usually OS नहीं लगाना है यहाँ पे OS नहीं लगाना है बाकी सेम ड्रक है बाकी सेम है मेस्टर नोल में हमको क्या गाना है यहीं आप यहां से देखिए मी से हमको क्या लगाना है मिथाइल लगाना है मिथाइल कहां पर लगाना है यहां पर ओश लगा हुआ है तो और रहने देंगे और क्या लगा देंगे CS3 मेस्टर नोल और बाकी सेम बस हमको CS3 O लगाना है यहाँ पर तो हमारी ट्रग बन जाएगी मेस्टरनोल और ऐसा ही टीबो लोन में क्या गना है यह तीनों बोन भी नहीं लगाना है और यहाँ पर नहीं और यहाँ पर नहीं डबल बोन ओ लगाना है बस एक बोन लगाना है तो इसका नाम हो जाएगा T-BOLON यहाँ पर हमको डबल बोन ओ लगाना है बस और इसका नाम हो जाएगा T-BOLON ओन से याद लगना है ना वो खुद ही बोल रहा है और अब हम नोन इस्टरोइडल में बात करते हैं पहले ट्रक डाय इथाइल इस्टिबेस्ट्रोल तो डाय इथाइल मतलब 2C2H5 तो यह क्या बोलत है डाय इथाइल इस्टिबेस्ट्रोल तो यह एक फोर्मुला होता है इस्टिबीन का यह हमारे स्टिव इनक फोर्मूला होता है तो वो क्या बोल रहें डाई इथाइल तो एक इताइल इधाइलिधर ऐसे लिधर हेखेस्ट्रोल में क्या करना है हमको चिप यह वाले डबल बोन निकाल देना है तो हमाई ड्रकबन जाएगी हेख़ेस्ट्रोल यह वाले डबल बोन लाइpro अब दो डबल बॉन लगाना है तो एक बॉन यहां पर लगा देंगे और एक डबल बॉन यहां पर लगा देंगे तो हमाई ड्रग बन जाएगी डाई इनस्ट्रोल तो यह हमारी नेच्रोल इस्ट्रोईड और सिंथेटिक नेच्रोल इस्ट्रोजन और सिंथेटिक इस्ट्रोजन की हमने सारी ड्रग देखी अब हम एंटी इस्ट्रोजन में जो हमाई ड्रग है क्लॉमिफीन तो जैसा कि मैंने आपको ही बताया था कि यह इस्टिविन का फोर्मॉला होता है और हम इसको इस प्रकार से भी लिख सकता है तो यहाँ पर देखिए क्लॉमिफीन क्लॉमिफीन से हमको यहां पर क्लॉमिन और फीनस खुद बोढ़ रही थी फिनाईल तो यहां पर फिनाईल लागाना है और यह आपको एक साइड चेन याद रखना है डाई इथाइल डाई इथाइल अमाईनो डाई इथाइल अमाईनो और दो कार्बन है तो क्या हो जाएगा डाई इथाइल अमाईनो इथोक्सी डाई इथाइल अमाईनो इथोक्सी और एसा ही जो एक हमाई सेलेक्टिव एस्टोजन सेलेक्टिव एस्टो ही लुग लीडियर्टर मोडिोंटर में जो ड्रग आती transparent इमॉक्षी फेन एम लुक्षी फेन इसमें क्या करना है कुकि सेम मuur हम को Ąमारा इश्टिमिन को फॉ्ल और मोला है वो ऊतारना है और यहां पे यहां पे क्लोर्ड लगा हुआ है तो कलोरी नहीं लगाना है और एक कार्बन और बड़ा देना है और यहाँ पर वही सेम ट्री के फेंच से हमको फिना ही लगाना है और सेम यहाँ पर दो कर्बन लगे हो हैं और यहां पर only एक कर्बन लगाना है मतलब हमको यहां पर सिमिथाइल लगाना है और यहां पर क्या लगे हो हैं डाई इथाइल लगे हो हैं और ऐसे ही एकोड रगे हमारी टोरे मिफेन तो टोरे मिफेन में हमको क्या करना है यह दोनों काम करना है एक कर कार्बन लगा के बाद में खम को लगा देना है क्लोरीन तो क्या करेंगे एक कार्बन बढ़ाया और लगा दिए हमने क्लोरीन और बागी जो इसमें साइट चेन लगी थी वह सेम यसी में रहेगी डाइ मिठायलमाईनो इत्योकसी डाइ यह हमारी सारी स्टोजन की ड्रक्स यहां पर कंडिट होती है तो अब हम अब हमारे सेकेंड सेक्सष हहर्मोन की बात करता हैं एंडियरल यह हमारा मेल्शेक्स होर्मोन होता है यह हमारा मेल्सेक्स से होर्मन होता है तो यह C19 Carbon Containing Histroid है और एंड्रोजन आर सिंतेसाइज़्ट प्रोम कोल यह कहां से सिंतेसाइज़्ट होता है तो कोले स्ट्रोल इन दा टेस्टीस एंड एड्रिनल कोटेक्स है इड्रिनल कोटेक्स और प्रोजेस्टीन जो 21 कारबन है और प्रिकर्सर टू अल एंड्रोजन मतलव जितने भी एंड्रोजन के एक्जामपल है हमारे जो अभी हम पढ़ेंगे उसकाब जो प्रिकर्सर है वह कोन है प्रोजेश्टिण तो एंडोजन के दो थियराम्यूटीग यूज यूज है यह इसकी टो एक्टिवीटी है तो एक होते है इडोजनिक एक्टिवीटी मदलब क्या कि सेकेंडरि सेक्सुल और एक होती है एनाबोलिक एक्टिविटी मदलब मसल बिल्डप तो जो भी यह हमारे जीम बगरा जो लोग जाते हैं वो एनाबोलिक इस्ट्रोइट की मेडिजिन खाते हैं हम जो हमारी मसल्स होती है उनको बिल्डप करने के लिए तो हम इसकी कि ड्रक्स पड़ता है एंड्रोजन Mad Related Drugs में परस्ट त्रक्लास एंड्रोजन इसमें भी नैजडीरल और सिंथेटिक तो इसमें आतीह टेस्टोइस्टोन डाइ्डोटेस्टोन और एन्रो स्ट्रोन और स enabling मेढ मेढ मेरी पश्टोऊस्टेट्टोव प्लू ओक्सी मिन इस्ट्रोन और मेरे इस्ट्रेलोम और अनबोलिक स्ट्रोईट जैसा कि मैंने आपको पता है यूद कि मसल्स बिल्ड अप करने के लिए अब कि मीथा कि मिथेन डाई मिथेन डाई इनोन नेन्रोलोन और और इस्टेनो जोल और एंट्री एंट्रोजन में एंट्रोजन में हमाई तीन ड्रग आती है कि सिप्रोठरोन पुल्टाँमाइड और वाइकेलूटामइड और फैब अलफा रेड़क्त अनिवीटर में अमाई दो द्रग आती है the rinais LinkedIn के वारे में बात करते हैं था मैंने भी आपको ऐसे बताए था कि ये सी 9 स्व。 शु然 9 फीर वो कहां पर होता हो जो 13 फोर होता है proudly मैंने आपको लागाना है और इंड्रोस्ट्रोन में हमको कुछ नहीं करना है सिफ यहाला बॉन नहीं लगाना है तो हमाई ड्रग बन जाएगी डायड्रोस्ट्रोन और एंड्रोइस्ट्रोन में हमको क्या करना है इसका उल्टा करते है यह यहां पर बीटा ओएस है तो इसको अलफा ओएस लिख देना है और बाकी यहां पर डबल मोंड है तो इसको यहां पर कर तो यहां पर जो सिंथेटिक जो ड्रग है उसमें इन लोगों ने सिफ किया है अब मिथाइल ग्रूप एट 17 पोजिशन तो इसका नाम हो जाएगा मिथाइल टेस्टोस्ट्रोन तो यसे ही हमारी जो ड्रग है second blue oxy में strong तो blue से हमको fluorine लगाना है 9 पोजिशन पे और oxy से 1 os लगाना है और pen और ये जो हमारी पोजिशन है वो है 11 और 12 तो हमको 11 ग्रयंत पोजीशन पे एककी से OOS लगाना है और España से यहाँ पर एस्टमिथाईल लगाना है तो ड्रग का नाम बन जाएगा फ्लू ओक्सी मेस्ट्रोन जैसा कि हमने मिथाईल टेस्टोस्टून में टेस्टोस्टून में они हैं यहाँ पर हम मेस्ट्रो मेस्ट्रो लोन इसमें यहां पर हमको एक मिथाइल लगाना है हमको वन पोजीशन पर तो ड्रग का नाम बन जाएगा मेस्ट्रो लोन अब हम एनवलिक इस्ट्रो इटक्टक्चर के वारे में बात करेंगे तो हमारी फस्ट ड्रग है मी अमिथेन डाई इन ओन तो डाई इन से दो डवल बॉंड और ओन से डवल बॉंड ओ और मी से हमको यहाँ पर लगाना है एक एस्ट्रा मिथाइल ऐसे ही हमाई जो ड्रग है सेकेंड ओक्सी मिथोलोन सेम ड्रग है इसमें डवल बॉंड नहीं लगाना है तो हमाई ड्रग बन जाएगी ओक्सी मिथोलोन और जो हमाई सेकेंड रग है इस्टेनोजोल तो एज ओल से ओल से फाइब मेंबर इसमें एक हमको हिट्रोसाइकलिक रिंग लगानी है और दो नाइटोजन लगाने और दो जैसा कि आप यहाँ पर इस ड्रग्व से थोड़ी सी ट्रिक देख सकते है कि यहाँ पर दबल वोन लगाए यहाँ और यह पर दो नाइटोजन लगाए तो हमारी यह रिंग बन जाएगी हेत्रोसाइकलिक रिंग बन जाएग और इसमें ये फोर्साइकलिक वाली रिंग जो एसे एक ड्रेग होते है 19 को हम बोलते हैं तेस्टो इसका नाम हो जायागा नेंड्रोलोन फिनाइल प्रोपियोनेट तो अब हम एंटी एंड्रोजन्स की बात करते हैं तो फस्ट जो ड्रग है हमारी सिप्रोग टेरोन एसिटेट और जो दूसरी ड्रग है हमारी ख्लूटामाइड तो मैंने इसका इस्ट्रेक्चर बना दिया है तो फाइव अलफा थाइव अलफा रेड्विटस इनिवीटर में दौ ड्रग आते है थिंद इस्ट्रोल थो फिने स्ट्रोल से हमको यह आद रखना है कि फीना तो इसमें एक नाइडरोजन लगा देना है बस बागी सेम ड्रग है कि तो इसका नाम बन जाएगा फिनैस्ट और इसमें बन टू पोजिशन पर डबल बन होता है और वैसे ही डूटा इस्ट्राइड तो यह सेम डग बनाना है और यहां पर और यहां पर एक फिनाइल लगा के तो इस ड्रक का नाम बन जाएगा डूटा इस्ट्राइड